हेलो दोस्तों, welcome back to new video. उम्मीद करते हैं आप सभी बहुत ही अच्छे होंगे। दोस्तों आज के इस वीडियो में बात करने वाले हैं brand new Yamaha R15M new model, जो कि आपको पता है फुली टीएफटी के साथ में आती है। उसका दोस्तों डिटेल फाइनेंस वीडियो के बारे में बात करेंगे। सो I hope दोस्तों वीडियो आप लोगों के लिए काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग प्लस काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है। अगर दोस्तों आप इस बाइक के बारे में जानना चाहते हैं, फाइनेंस के बारे में जानना चाहते हैं, तो इस वीडियो को आप पूरा ज़रूर देखिएगा। सो चलिए फिर इस वीडियो को शुरू करते हैं। अगर चैनल पे पहली बार आए तो सब्सक्राइब कर लेना, बेल के आइकन को ऑन कर लीजिएगा ताकि ऐसी ही इंटरेस्टिंग वीडियो के नोटिफिकेशन भी आप तक पहुंचते रह सके एंड आप मेरे वीडियो से अपडेट रह सकें। चलिए फिर आज के इस वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले दोस्तों बात कर लेते हैं इस बाइक को फाइनेंस कराने के लिए आपको कौन-कौन सी डॉक्यूमेंट्स की नीड पड़ेगी। दोस्तों बाइक फाइनेंस कराने के लिए सबसे पहले आपको आधार कार्ड की ज़रूरत पड़ेगी। बिना आधार कार्ड के आप कभी भी बाइक फाइनेंस नहीं करा सकते। आधार कार्ड के बाद दोस्तों आपको पैन कार्ड की ज़रूरत पड़ती है, ये भी आपको बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। पैन कार्ड के बाद दोस्तों आपको बैंक पासबुक की फोटोकॉपी लगेगी जिसमें आपकी सैलरी आती है। भाई आपको दिखाना पड़ेगा यहाँ से मैं पैसे कमाता हूँ। अगर आप मान लीजिए जॉब नहीं करते तो आप बिजनेस करते होंगे, बिजनेस करते होंगे तो आप आईटीआर दिखा सकते हैं, इनकम टैक्स रिटर्न। अगर आप वो भी नहीं करते तो भी भाई आपको बाइक तो फाइनेंस हो जाएगी, लेकिन उस कंडीशन में क्या होगा तो भाई आपको जो रेट ऑफ इंटरेस्ट है वो ज़्यादा लग सकता है। तो मैं आपको यही सजेशन दूंगा कि अगर आपके पास भाई ये चीज़ है कि भाई आपके पास मतलब इनकम प्रूफ है तो आप वो दिखाएंगे तो आपके लिए ज़्यादा बेहतर हो जाएगा भाई मेरे हिसाब से। ठीक, चलिए अब दोस्तों बात कर लेते हैं बाइक के फाइनेंस के बारे में। दोस्तों यहाँ पे सबसे पहले बात कर लेते हैं अपने बाइक के प्राइस के बारे में। दोस्तों ये बाइक आपको एक्स शोरूम प्राइस मिल रही है लगभग one lakh ninety eight thousand, एक लाख अंठानवे हज़ार रुपये के आसपास की आपको ये बाइक एक्स शोरूम प्राइस देखने को मिल जाती है। बात कर ले दोस्तों इस बाइक के ऑन रोड प्राइस के बारे में, तो आपको मैं क्लियर कर दूं हर एक स्टेट एंड सिटी में ऑन रोड प्राइस में थोड़ा सा डिफरेंस होता है, क्योंकि हर एक स्टेट के आरटीओ इंश्योरेंस चार्जेस में फ़र्क होता है। ये बाइक हमारे रायपुर छत्तीसगढ़ में ऑन रोड प्राइस आ रही है लगभग टू लाख थर्टी थाउजेंड, दो लाख तीस हज़ार रुपये के आसपास की ये बाइक आपको ऑन रोड प्राइस देखने को मिलती है। अब आप लोगों को सिटी एंड स्टेट में इसका क्या प्राइस अगर आपको पता हो तो प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। चलिए आज के इस वीडियो में दोस्तों हमने जो डाउन पेमेंट अमाउंट लिया वो लिया दोस्तों सत्तर हज़ार रुपये, सेवेंटी थाउजेंड रुपीज़ हमारा डाउन पेमेंट अमाउंट है। अब दोस्तों सेवेंटी थाउजेंड हमारा डाउन पेमेंट अमाउंट है, तो आपका बचा अमाउंट कितना है दोस्तों, एक लाख साठ हज़ार रुपये, एक लाख साठ हज़ार आपका बचा हुआ अमाउंट है। ठीक, अब दोस्तों यहाँ पे हम प्लस करेंगे प्रोसेसिंग फीस। जब भी आप बाइक फाइनेंस करा रहे हैं तो बिना प्रोसेसिंग फीस के कभी भी आप बाइक को फाइनेंस नहीं करा सकते। दस हज़ार रुपये हमारा प्रोसेसिंग फीस लग गया यहाँ पे। अब आपका टोटल अमाउंट कितना हो गया दोस्तों, हो गया लगभग वन लाख सेवेंटी थाउजेंड, एक लाख सत्तर हज़ार रुपये आपका टोटल अमाउंट है। अब एक लाख सत्तर हज़ार में हम निकालेंगे इंटरेस्ट यानी कि ब्याज। भाई कोई भी कंपनी आपको फाइनेंस करके दे रही है तो जाहिर सी बात है भाई वो आपसे पैसे तो लेगी ना, बिना फाइनेंस के तो आपको फाइनेंस करके वो देगी नहीं, मतलब पैसे लिए। अब वो फाइनेंस में कितना पैसा लेगी वो डिपेंड करता है आपके सिविल स्कोर पर, आपके सैलरी स्लिप पे। ठीक दोस्तों आज के इस वीडियो में मैंने दस परसेंट लिया है, दस परसेंट रेट ऑफ इंटरेस्ट हमने रखा है। दस परसेंट के हिसाब से सत्रह हज़ार रुपये जो आपके एक साल का इंटरेस्ट आएगा। ठीक है, सत्रह हज़ार आपके एक साल का इंटरेस्ट आ गया, एक लाख सत्तर हज़ार आपका टोटल अमाउंट है।
अब आप एक साल के लिए फाइनेंस कर रहे हैं तो सत्रह हज़ार रुपये आप उसमें प्लस कर दीजिए, आपका टोटल अमाउंट कितना आएगा, वो आएगा दोस्तों लगभग आ, आ, वो आएगा दोस्तों लगभग एक लाख सत्तासी हज़ार रुपये। एक लाख सत्तासी हज़ार को दोस्तों आप डिवाइड करेंगे किससे, बारह से, क्योंकि एक साल में बारह महीने होते हैं। आपकी जो मंथली ईएमआई आएगी वो आएगी दोस्तों लगभग अट्ठारह हज़ार सात सौ रुपये के आसपास की, जो कि आपको पे करनी पड़ेगी। कब तक ये आपको पे करनी पड़ेगी? आ, आपको पे करनी पड़ेगी एक सालों तक। मान लीजिए दोस्तों बाइक को दो साल के लिए फाइनेंस करना चाहते हैं, दो साल के लिए आपको सबसे पहले दो साल का इंटरेस्ट निकालना पड़ेगा। ठीक, दो साल का इंटरेस्ट निकालने के लिए दोस्तों आपका सत्रह हज़ार एक साल का इंटरेस्ट है, सत्रह हज़ार इंटू टू करेंगे तो चौंतीस हज़ार रुपये जो आपके दो साल का इंटरेस्ट आएगा। ठीक है, अब चौंतीस हज़ार को दोस्तों आप इसमें प्लस कर दीजिए किसमें, एक लाख सत्तर हज़ार में। टोटल आपका जो अमाउंट होगा वो होगा दोस्तों लगभग दो लाख चार हज़ार रुपये। दो लाख चार हज़ार को दोस्तों आप ट्वेंटी फोर यानी कि चौबीस से डिवाइड करेंगे, क्योंकि दो साल में चौबीस महीने होते हैं। आपकी मंथली ई की लगभग साढ़े आठ हज़ार रुपये के आसपास की। मान लीजिए बाइक को तीन साल के लिए फाइनेंस करना चाहते हैं, तीन साल के लिए सबसे पहले तीन साल का इंटरेस्ट निकालना पड़ेगा। सत्रह हज़ार एक साल का इंटरेस्ट है, सत्रह हज़ार इंटू थ्री करेंगे तो फिफ्टी वन थाउजेंड, इक्यावन हज़ार रुपये आपकी तीन साल का इंटरेस्ट आएगा। ठीक है, एक लाख सत्तर हज़ार में इक्यावन हज़ार को प्लस कर दीजिए, आपका टोटल अमाउंट आएगा two lakh twenty one thousand, दो लाख इक्कीस हज़ार रुपये। दो लाख इक्कीस हज़ार को आप थर्टी से यानी कि छत्तीस से डिवाइड करेंगे, क्योंकि तीन साल में छत्तीस महीने होते हैं। आपकी मंथली ई एम आई की दोस्तों लगभग छः हज़ार एक सौ अड़तीस रुपये के आसपास की आपको पे करनी पड़ेगी। कब तक? तीन सालों तक। तो ये था दोस्तों brand new Yamaha R one five M का complete detail specification, sorry detail specification down payment and finance के बारे में। उम्मीद करता हूँ छोटी सी वीडियो अच्छी लगी, वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करना, चैनल पे पहली बार आए तो सब्सक्राइब करिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। लव you all, जय हिंद, वंदे मातरम।